कुछ लोग चपपल की तरह होते हैं, साथ भी चलते हैं और पीछे से कीछड़ भी उछालते हैं इसलिए अगर हमेशा खुश रहना चाहते हो तो रिष्टा तो सबसे रहो पर उमीद किसी से नहीं हमेशा सुकून से रहना चाहते हो तो किसी की बातों को लगाना दिल से नहीं कभी कभी हम किसी के लिए उतने जरूरी होते ही नहीं जितना हम सोच लेते हैं जब भी कोई पीट पीछे कुछ बोले तो ये बात याद रखना पीट पीछे वो बोलता है जो हमसे पीछे होता है जब भी कोई तुम्हारी किसी काम में टांग खीचे तो ये याद रखना कि टांग वो खीचता है जो हमसे नीचे रहता है दुनिया आगर आपका विरोध करे तो डरना मत क्योंकि जिस पेड़ पर फल लगते हैं दुनिया उसी पर पत्थर फेकती है हम सोचते थे कि जिन्दगी बदलने में बहुत समय लगेगा पर क्या पता था कि बदलता हुआ ये समय जिन्दगी को बदल कर रखतेगा किसी ने क्या खूब कहा है लंबा धागा और लंबी जुबान हमेशा उलत जाते हैं इसलिए धागे को लपेट कर रखें और जबान को समय जिन्दगी का एक सीधा सा गणित रखो जहां कदर नहीं वहां जाना नहीं जो पच्चता नहीं वहां खाना नहीं जो सच बोलने पर उठे उसे कभी मनाना नहीं जो नजरों से गिर जाए उसे कभी उठाना नहीं लोग मतलब ही है ये रोना किस काम का अरे ये तो असूल है इस दुनिया का कि जिन्दगी में आप जब तक काम के हैं तबी तक लोग आपको पहचानेंगे क्योंकि याद रखना अक्सर दिया ज जिन्दगी से नारास ना होना, क्या पता आप जैसी जिन्दगी दूसरों का सपना हो। चिंता हमेशा उतनी करो कि काम हो जाए, इतनी नहीं कि जिन्दगी तमाम हो जाए। दुख का असली कारण तो यह है कि दुनिया में इंसान को हर चीज मिल जाती है, सिर्फ अपनी गलती नहीं मिलती। मनश्य के लिए बुरी संगत, उस कोईले के समान है, जो गरम हो तो हाथ जला देता है, और धंडा हो तो हाथों को काला कर देता है। लोग बड़े आराम से रिष्टों को तोड़ देते हैं, दिलों को तोड़ देते हैं, वो यह नहीं समझते के मिट्टी का मटका और परिवार की कीमत सिर्फ बनाने वाले को ही पता होती है, तोड़ने वाले को नहीं। वीडियो के अंत में बस इतना कहना चाहूंगा, जिन्दिगी में अगर सफल होना है, तो यह याद रखना, तुमें काम उसी नसीहत पर करना है, जो तुम दूसरों को देते हो। क्योंकि कमजोर तो तब रुपते हैं, जब वो ठक जाते हैं, लेकिन विजेता तब रुपते हैं, जब वो जीत जाते हैं। क्योंकि कमजोर तो में याद सरा काम जाते हैं, जब रुपते हैं, जब वो जाते हैं। प्राइब प्राइब यह प्राइब भी यह प्राइब रख़स्ट टूर रख़स्यार बाँ, अजगा लाँ, आप रहे भी जा है।